संजे लीला भनसाली की विवादासपत फिल्म पदमावत मद्यप्रदेश में गुपचुप तरीके से रिलीज हो गई है फिल्म को भोपाल के चार बड़े मॉल्स के स्क्रीन में दिखाया जा रहा है सभी शो शाम पांच बजे के बाद के रखे गए हैं बुक में शो में फिल्म के टिकट बुक की एडा रहे हैं जिन मॉल्स में फिल्म के टिकट बुक हो रहे हैं उनमें आशिमा और डीबी मॉल के सिने पॉलिस, सी ए किसके आई नॉक्स और औरा माल का पी वी आर शामिल है इन चार मॉल्स में कुल 15 शो दैश भोपाल में रिलीज के पहले ही दिन यानी दस फरवरी को चार मॉल्स में इसके कुल 15 शो दिखाय जाएंगे दैश सभी शो पांच बजे के बाद शुरू होगे आखिरी शो रात दस बज कर 50 मिनट पर शुरू होगा दैश बतादे की राजपूत करणी सेना और दूसरे संगठनों के विरोड के चलते फिल्म को मध्यप्रदेश समेत चार राज्यों में रिलीज नहीं किया गया था दैश फिल्म 25 जनवरी को रिलीज हुई थी हाला कि इसका पेट प्रिवी उचो 20 जनवरी की रात को भी हुआ था रिलीज से अब तक की इतनी कमाई दैश रिलीज के करी 15 दिन बाद फिल्म ने डोमेस्टिक लेवल पर 236 करोड की कमाई कर ली है दैश पदमावत फिलहाल दसवां है येस्ट ग्रोसर मूवी बन चुकी है इससे पहले बाहु बलीडो, दंगल, पीके, टाइगर जिन्दा है, बजरंगी भाईजान, सुल्तान धूम तीन, कृष्टीन और किल्खी उससे आगे है